जीतन राम मांझी महागठबंधन से नाता तोड़कर एनडीए से हाथ मिला सकते हैं, ऐसी कयास लगाई जा रही है, या फिर तीसरे मोर्चे में भी वो शामिल हो सकते हैं। पर आज आपको हम मांझी की जो ज़िंदगी है उसके बारे में बताएंगे। मांझी की जो सफ़र है वो मजदूरी से शुरू हुई थी और वो राजनीति के मैदान में उतर कर बिहार के सत्ता के सिंहासन तक काबिज हुए और आगे की रणनीति का पूरा जो विश्लेषण है वो मैं आपको बताने का काम करूंगा। जीतन राम मांझी बिहार के दलित चेहरों के तौर पर जाने जाते हैं, लेकिन सियासत में अपना वजूद बचाए रखने के लिए क्या वह नीतीश कुमार से पुरानी बातें भुलाकर हाथ मिलाएंगे? अगर ऐसा करते भी हैं तो उनको एक सही स्थान मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं मांझी के राजनीतिक सफर से। मांझी का राजनीतिक सफर अस्सी के दशक से शुरू हुआ। जीतन राम मांझी कांग्रेस, आरजेडी और जेडीयू के राज्यों में सरकारों में मंत्री का पद संभाल चुके हैं। छः बार विधायक रहे मांझी। पहली बार कांग्रेस की जो चंद्रशेखर की सरकार थी उन्नीस सौ अस्सी में वो मंत्री बने बिहार सरकार में। चंद्रशेखर इनके नेतृत्व कर रहे थे केंद्र में कांग्रेस का, उस समय की बात है। दो हज़ार उसके बाद उन्होंने बिंदेश्वरी देवी की सरकार में भी मंत्री रहे। इसके बाद नीतीश सरकार में मंत्री बने और दो हज़ार चौदह में बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेकर सबको चौंका दिया था। ये बहुत बड़ी बात है कि नीतीश कुमार ने एक दलित का कार्ड खेला था और जीतन राम मांझी को सफलता मिली थी और वो मुख्यमंत्री बने थे। लेकिन जब आठ महीने जीतन राम मांझी जब इसमें सरकार में रहे, मुख्यमंत्री रहे, तो नीतीश कुमार ने ही सत्ता से उनको बेदखल करने का काम किया था। इस मांझी अपनी शुरुआती दम पर करने की ठान ली और जो पार्टी है वो पार्टी बनाया आ, हम हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के नाम से वो पार्टी बनाए। फिर लोकसभा चुनाव में मोदी के साथ चले, लेकिन वहां दाल नहीं गली इनकी। विधानसभा चुनाव दो हज़ार पंद्रह में महागठबंधन से हाथ मिलाया, लेकिन दोनों खेमों के साथ कामयाब नहीं रहे। तो अब फिर से एनडीए यानी नीतीश कुमार के साथ कदम ताल मिलाकर चलने का मन बना रहे हैं। जीतन राम मांझी बिहार के बड़े दलित चेहरों में से एक हैं। अगर यह एनडीए में जाते हैं तो एनडीए को इसका फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन एनडीए के पास पहले से ही एक बैकवर्ड चेहरा रामविलास पासवान है। अभी कल ही की बात है, मतलब पीछे जो बात कर सकते हैं कि नीतीश कुमार जब अड़तालीस सौ पचपन करोड़ की लागत की विभिन्न परियोजनाओं का वो शिलान्यास कर रहे थे तो जीतन राम मांझी भी वहाँ थे, लेकिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कॉल के माध्यम से, तो उनको पता नहीं था कि जीतन राम मांझी आएंगे। जैसे ही पता चला नीतीश कुमार जी को, जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं, कि जीतन राम मांझी वहाँ हैं, तो उन्होंने तुरंत जीतन राम मांझी से को उनका नाम लिया लिस्ट में, उनको क्या कहता है बधाई दिया और इस कार्यक्रम में आने के लिए उनका बहुत बहुत धन्यवाद भी कहा। तो आप कह सकते हैं कि यह वाकया कहीं ना कहीं यह दर्शाता दर्शाता है कि नीतीश कुमार भी अपने पुराने गिले शिकवे भूल चुके हैं और संभवतः मांझी जदयू का दामन थाम सकते हैं। कल ही इस घटना के बाद राजनीतिक गलियारों में कयास और भी तेज हो गए हैं। बहुत जल्द जीतन राम मांझी अपना पत्ता खोल सकते हैं और जदयू में शामिल हो सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता दूं कि जो दलित चेहरे की बात है वो अगर जीतन राम मांझी का जो वोट बैंक है वो दलित और महादलित के इर्द गिर्द घूमता है। अब इसका कितना फायदा नीतीश कुमार को मिलेगा ये देखने वाली बात होगी। बिहार में चुनावी बिगुल बजने वाला है इसी वर्ष और कह सकते हैं कि बीजेपी जो है, भारतीय जनता पार्टी, नीतीश कुमार की जो जदयू और लोजपा जो रामविलास पासवान है, कहीं ना कहीं ये तीनों गठबंधन में आएंगे। लेकिन अभी लोजपा का जो रुख है वो कहीं ना कहीं नाराजगी का रुख है। सीटों के बंटवारों को लेकर राम चिराग पासवान काफ़ी तल्ख तेवर में है। अब जीतन राम मांझी अगर जाते हैं तो फिर क्या उनको जितनी सीटें की उनको उम्मीद थी उतनी सीटें उनको मिलेंगी क्या नहीं मिलेंगी, कितना भरोसा उनको जनता उस पर करेगी, ये देखने वाली बात होगी। बिहार विधानसभा चुनाव में जनता के बीच सभी नेता अब जाना शुरू कर दिए हैं, वर्चुअल मीटिंग के माध्यम से हो, चाहे आप कह सकते हैं कि अपनी जो योजनाएं हैं सोशल मीडिया के माध्यम से वो जनता के बीच रखने का काम कर रहे हैं। लेकिन अब जीतन राम मांझी का स्टैंड है, तेजस्वी यादव पे सीधा आरोप मांझी ने लगाया था कि उनका जो कद्र है वो महागठबंधन में नहीं मिल पा रहा है। अब नीतीश कुमार के साथ या महागठबंधन के साथ जाते हैं ये मांझी, जीतन राम मांझी जो हैं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के जो संरक्षक हैं, उनको ये फैसला करना होगा कि उनको कितना कद उनका मिलता है, कितना सीटें मिलती हैं और कितने सीटों पे वो जीत दर्ज करेंगे। हालांकि जब महागठबंधन में वो शामिल हुए थे तो उनके बेटे हैं, उनको आरजेडी ने कह सकते हैं कि एमएलसी बनाकर उनको एक तोहफा दिया था, जो उनकी नाराज़गी को दूर करने का उस समय प्रयास किया था, उनको खुश करने का प्रयास किया था। लेकिन अब राजनीति है, उलटफेर चलता रहता है। राजनीतिक समीकरणों में अगर बात करें तो बिहार में चुनाव अभी भी जो है वो विकास के मुद्दे पर लड़ा जाएगा। नीतीश कुमार सिर्फ विकास की बात कर रहे हैं, विकास का काम जितना हुआ है बिहार में उसको दर्शा रहे हैं। लेकिन विपक्ष सीधे तौर पे आरोप लगा रहा है कि सुशासन की सरकार में कहीं ना कहीं जो काम है वो नहीं हो रहा है, लोग त्रस्त हैं। कोरोना काल का स्थिति को दर्श, उन लोगों के बीच जाके बताने का विपक्ष काम कर रहा है। बाढ़ की स्थिति जो आई हुई है उस पर विपक्ष बार बार घेरने का काम कर रहा है। सोशल मीडिया पे आप देखेंगे कि तो काफ़ी ये वायरल है, ये चीज़ें एक दूसरे पे आरोप और प्रत्यारोप लगने का जो सिलसिला है वो जारी है। अब ये बात है कि 2020 का अब जो चुनाव है, इसी वर्ष चुनाव आयोग ने गाइडलाइन भी जारी कर दिया है। अब आचार संहिता लगती है, इसके बाद चुनावी जो बिगुल है बिहार में वो बजेगा। लेकिन जीतन राम मांझी अब अपना पत्ता खोलेंगे, किस पाले में जाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।